Hello my dear students, welcome back in S academy digital classes. और आज हम बात कर रहे हैं boxplot के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको boxplot के बारे में बताया था और ये बताया था कि हम boxplot कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे 5 point summary chart हम बनाते हैं। एज वेल एज हमने आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए थे, ये बताया था कि notch को कैसे यूज करते हैं, सिंपल boxplot कैसे बनाते हैं। उसी पार्ट को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और आज हम बात करेंगे boxplot के कुछ और एट्रीब्यूट्स के बारे में, कुछ और आर्गूमेंट्स के बारे में कि हम डिफरेंट अदर आर्गूमेंट्स कैसे यूज करते हैं। Boxplot mean line, ये mealine का मतलब क्या होता है कि if a mean line and show means both are true then it render the means as a line. जैसे कि आपको शो मींस का ऑप्शन दिया था तो आपको ध्यान होगा कि वहां पे एक ट्रायंगल ऑप्शन आपको दिखाया जा रहा था, लेकिन उस ट्रायंगल ऑप्शन के जगह पे अगर आप ये चाहते हो कि एक कंप्लीट लाइन प्लॉट हो जाए, एक कंप्लीट लाइन, जो ये ग्रीन कलर का लाइन आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये आपका क्या है, mealine है। This is your mean line. तो अगर आप ये ऑप्शंस चाहते हो कि यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ हो इंस्टीड ऑफ this rectangle, triangle, ठीक है, तो आपको mealine को ट्रू करना होगा। बट कंडीशन एक है कि mealine के साथ शो मीन्स भी ट्रू होना चाहिए, अदरवाइज ये आपको नहीं डिस्प्ले करेगा। लाइक this आप देख सकते हैं इसी एग्जाम्पल्स के अंदर में मैंने यहाँ शो मीन्स को भी ट्रू किया है और mealine को भी ट्रू किया है, ठीक है। तो हमें एक ऐसा mealine दिखाई दे रहा है। Okay, this is the arithmetic mean. दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं इसी जगह पे कि अगर आप शो मीन्स को फॉल्स कर दे रहे हो, जैसे कि mealine को हमने ट्रू किया, मैंने आपको कहा था कि शो मीन्स भी फॉल्स ट्रू होना चाहिए और शो मीन्स को मैंने फॉल्स कर दिया। तो जैसे ही मैंने शो मीन्स को फॉल्स किया तो देखो यहाँ पे कोई mealine हमें दिखाई नहीं दे रहा है। ओके, तो it's not so much important, मतलब ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। आपको सिंपली क्या करना है, शो मीन्स को भी ट्रू रखना है और mealine को भी ट्रू रखना है। अभी तक आपने शो मीन्स को ट्रू रखा हुआ था, पिछले एग्जाम्पल में जो मैंने आपको बताया था वहां पे आपने शो मीन्स को ट्रू रखा था। अब आपको सिंपली mealine को ट्रू करने का काम है। आप mealine को ट्रू कर देंगे तो आपको यहाँ पे एक mealine दिखाई दे देगा। आइए मैं आपको इसको एक बार एग्जाम्पल्स के थ्रू दिखा देता हूँ। तो चलिए अपने पाइथन पे चलते हैं। तो ये रहा हमारा पाइथन का एग्जाम्पल जो आपने अभी पीछे बनाया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शो मीन्स यहाँ पे ट्रू दिख रहा है, आ, इनकी हमें ज़रूरत नहीं है, इन सबको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, मुझे इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं लग रहा है। तो शो मीन्स ट्रू है, notch ट्रू है, ये हमारा लास्ट एग्जाम्पल था। तो शो मीन्स ट्रू और notch ट्रू के कारण देखिए हमें एक आउटपुट मिलेगा, जो आउटपुट आपको अभी आ जाएगा ये जस्ट या। तो आप देख सकते हैं कि एक ट्रायंगल बना हुआ है and this triangle is representing the arithmetic mean, ठीक है। तो अब हम चाहते हैं कि इस ट्रायंगल की जगह पे, इस ट्रायंगल के जगह पे हमें क्या मिले, mealine मिले। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे मीन।
mean line is equal to true कर दिया, mean line is equal to true कर दिया। mealine ट्रू करने के बाद मैंने कोड को सेव कर दिया and now you execute this code. अगर आप इसको एग्जीक्यूट करते हो तो now you can find out it's showing a mean line here. Okay, अच्छा, जो कंडीशन है उस कंडीशन को ध्यान रखना है कि mealine और शो मीन्स दोनों ही ट्रू होना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी मीन, मैंने शो मीन्स को फॉल्स कर दिया और mealine को ट्रू कर दिया तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि आपने पहले ये कहना है कि मीन्स को दिखाओ और फिर आपको कहना है कि मीन्स को ट्रायंगल के फॉर्म के बजाय एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में दिखाओ, एक डॉटेड लाइन के फॉर्म में दिखाओ। ठीक है, तो जब आपने शो मीन्स को फॉल्स कर दिया तो मीन्स आएगा ही नहीं, और मीन्स जब आएगा नहीं तो mealine का कोई यूजेस है नहीं यहाँ पे। ओके, तो now you got it कि how can use the show means with the mean line. Okay, the next is, uh, show box. If it is true then show the box, otherwise not. Default it is true. By default ये क्या होता है, box आपको दिखा रहा होता है। और एक हमारे पास पैच आर्टिस्ट ऑप्शन है, ये इसे आपको ट्रू करना होगा, then it will show the fill the box. Default क्या है ये, by default it is false. तो ठीक है, ध्यान रखना है बाय डिफॉल्ट आपका शो box ट्रू होता है और ये बाय डिफॉल्ट आपका फॉल्स होता है। तो चलिए जरा इसको एग्जांपल्स के थ्रू देखते हैं। जैसे कि अभी देखिए मैंने यहाँ पे शो box को फॉल्स कर दिया है, शो मीन्स हमारा ट्रू है। तो ये देखिए इसने हमें arithmetic means तो दिखाया ही है। ठीक है, तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो शो box है तो यहाँ पे कोई box आपको दिखाई नहीं दे रहा है, कोई box आपको दिखाई नहीं दे रहा है। उसी की जगह पे अगर मान लीजिए मैंने शो box को भी ट्रू कर दिया, नहीं भी लिख सकते थे क्योंकि बाय डिफॉल्ट ट्रू होता है, और शो मीन्स को ट्रू कर दिया, तो ये देखिए हमारा शो box, हमारे सामने एक box भी अवेलेबल है और यहाँ पे पैच आर्टिस्ट भी ट्रू होना चाहिए। आइए जरा से इसको चेक कर लेते हैं कि is there any mistake in this code और नॉट। ठीक है, तो अब शो मीन्स mealine सभी चीज को रहने देते हैं। मैं यहाँ पे एक शो box है, आ, शो box, इसको मैं फॉल्स कर देता हूँ। ठीक है, मैंने इसको फॉल्स कर दिया। फॉल्स करने के साथ ही देखते हैं कि क्या होता है। First look at this output. अब आप देख सकते हो कि आपको कोई box नहीं दिखाया जा रहा है। ठीक है, तो शो box हमारा क्या हो गया, यहाँ पे फॉल्स हो गया। ठीक है, अब अगर मैं शो box को ट्रू कर देता हूं, मान लीजिए यहाँ पे मैंने ट्रू कर दिया, जो बाय डिफॉल्ट ही वैल्यू इसकी ट्रू होती है, तो आपके ट्रू लिखने का कोई यूज नहीं है। आप चाहे तो शो box आर्गुमेंट को ही हटा दीजिए वहां से, है ना। बट चलिए मैंने शो box को ट्रू कर दिया, तो ट्रू करने के बाद देखिए हमारे सामने box अवेलेबल है। अब यहाँ पे एक दूसरा ऑप्शन है हमारे पास पैच आर्टिस्ट। क्या है? पैच आर्टिस्ट, और इसकी वैल्यू मैं कर देता हूं ट्रू, इसकी वैल्यू मैं कर देता हूं ट्रू। तो पैच आर्टिस्ट को ट्रू करते ही जब मैं इसे रन कराऊंगा तो now what we will get, we will get the filled box. तो ये आपको फिल्ड box मिलेगा। तो यहाँ पे ये फिगर बाय मिस्टेक रॉन्ग है, यहाँ पे अगर ये शो box ट्रू है, शो मीन्स ट्रू है, तो ये फिगर नहीं आएगा, इसमें रेक्टेंगल दिखेगा बट विदाउट फील्ड दिखेगा। ओके, सो And next is the labels. Next is the labels. कि लेबल्स क्या होता है? Labels the plot, if not mention then by default label is the 1 2 is use. मान लीजिए आपके पास मल्टीपल डेटा है, आपने मल्टीपल boxplot बना दिए और इस मल्टीपल boxplot को आप कोई लेबलिंग करना चाहते हैं, नंबर देना चाहते हैं, कोई नाम देना चाहते हैं। For that purpose we are using the label argument and it is work with the multiple data. If you are drawing the multiple boxplot, और एक चीज ध्यान रखना है, मल्टीपल boxplot प्लॉट बनाने के लिए आपको सिर्फ मल्टीपल डेटा प्रोवाइड करना है as a list, as a list. Okay, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने दो boxplot बना दिया है और इसको बाय डिफॉल्ट नंबर मिल गया 1 एंड 2, ठीक है। बट अगर इसकी जगह पे हम चाहते हैं कि नहीं कुछ लिखा हुआ है, जैसे कि देखिए यहाँ पे राम और मोहन लिखा हुआ आ रहा है, तो how it is possible? It is possible with the help of the label argument. तो for that purpose we have to use the label argument and we have to provide the number of labels. Be careful, the number of label must be equal to the number of data. जितने डेटा होंगे उतने लेवल भी होंगे। तो let's see in the example. तो चलिए हम अपने एग्जाम्पल पे आ जाते हैं एक बार। Okay, so now move at here. तो एवरीथिंग इज करेक्ट। हमने इसको, मैं जरा सा इसको, अ, नीचे ले आता हूँ and, uh, now I have a one more data here. Okay, so I am going to give the name of this data is data 2 and, uh, I am going to use the tuple. Uh, मुझे लिस्ट बनाना होगा, तो I am writing here data 2 और मैंने इसको दो डेटा प्रोवाइड कर दिया। अब मैं और कुछ नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैंने दो डेटा प्रोवाइड किया है and now I am executing this boxplot. So look at this, it's showing the two plot here and what the level is showing 1 and 2. तो इंस्टीड ऑफ 1 एंड 2 मैं इसको ए बी सी डी या समथिंग कुछ और बताना चाहता हूं, तो मैं क्या करूंगा, मैं यहां पे लगा दूंगा लेवल्स इज इक्वल टू और मैं यहां पे डाल देता हूं A comma B, A comma B, okay, A comma B, और मैं इसको लिस्ट को क्लोज कर देता हूं, सेव करता हूं and now I am going to execute this code. तो एग्जीक्यूट करते हैं and you will get A and B. तो आपको देखो यहाँ पे ए एंड बी दिख गया। तो that is the use of the label. तो आई होप यू अंडरस्टैंड कि लेवल को हम कैसे यूज करेंगे और क्या पर्पस है हमारा और कब यूज करेंगे। Okay, there is a vert. Vert is the another argument. By default आपने जो भी boxplot बनाया है वो सारे के सारे वर्टिकल हैं। बाय डिफॉल्ट क्या है, वो वर्टिकल है। क्यों वर्टिकल है? Because the vert argument is by default true. The vert argument is by default true. So if you want to make it horizontal, if you if true then makes box vertical. अगर आप इसको फॉल्स कर दोगे then it's going to draw the horizontal bar graph. Let's see, यहाँ पे vert true है, हम नहीं भी vert true देंगे तो हमें यही ग्राफ में देखने को मिला था, अभी पिछले एग्जांपल में मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। अब है कि अगर मैं vert को फॉल्स कर देता हूं, look at this, here vert is the false. So what types of the graph I am getting? I am getting the horizontal boxplot. हमें क्या मिला? हॉरिजॉन्टल boxplot मिला। तो vert argument is there and through that you can change the orientation of the graph, orientation of the boxplot. You can make it vertical by making the vert argument true and you can make it horizontal by making the vert argument false. Okay, so let's see through an example.
तो यहाँ आ जाते हैं और यहाँ पे मैं आपको what is equal to false लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये ट्रू ही होता है, तो मैं कुछ और दिखाने की जरूरत नहीं है हमें। And now I am executing this and let's see the what types of the graph you are getting. You are getting the what horizontal bar graph box plot. Okay, so you understand about this what argument? Nothing, you have to only use the what argument with the false value. So this is about the box plot. So everything, every arguments I have used and I shown, uh, shown everything about this कि हम कैसे multiple box plot बनाएंगे। अगर आपको multiple box plot बनाना है तो you have to provide the set of data inside the as a list argument. Then if you want to give a proper name, then provide the level arguments. Okay, and the value are written inside the list. Then if you want to make it vertical, then use the vert equal to true, and otherwise you can ignore it. If you want a notch box plot, then use the notch, otherwise leave it. Then it will show the rectangle box plot. So box true, by default it is true. Okay, patch artist filled, if you want to fill box, then use the patch artist. Show means, if you want to show the mean line, and if you want to show the means with the line like this, dotted line like this, then you can use this argument. So this is about the box plot, and anything else if you want to know about something more, you can visit on this link, and from here you will get the some more information. तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, पसंद नहीं आया तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। अभी तक चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए। एंड, uh, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे एनाटॉमी ऑफ चार्ट के बारे में, हम बात करेंगे कि how we can customize the chart. Thank you, bye bye, take care.